Welcome back on my channel. So आज का मेरा टॉपिक है diversity. सबसे पहले करेंगे diversity का कंसेप्ट क्या होता है। The concept of diversity encompasses acceptance and respect. जो diversity है उसमें एक्सेप्टेंस भी आती है एंड रिस्पेक्ट भी साथ में ली जाती है। It means understanding that each individual is unique. इसमें यही बताया गया है कि जो हर पर्सन है वो यूनिक है, मतलब सिंगल है, यूनिक है। And recognised our individual difference, but उनमें जो डिफरेंस है इंडिविजुअल में वो रिकॉग्नाइज किया गया है कि एक पर्सन जो है वो दूसरी के तरह सेम नहीं हो सकता। And these can be along the dimensions. ये इसकी डिमेंशंस कौन कौन सी है, किस बेसिक से ऊपर हम इसको बोल सकते हैं कि ये डिफरेंस है। उनके वेस के ऊपर, उनकी रेस, उनके gender, sexual orientation, social economic status, age, physical abilities, religious religion से रिलेटेड, पॉलिटिकल बिलीफ से रिलेटेड एंड अदर, उसके उनके आइडियाज़ के according. And it is exploitation of these differences is the safe, positive and nurturing environment. ये जो डिफरेंसेस हैं ये सेफ भी हैं, पॉजिटिव भी होते हैं और न्यूट्रिंग मतलब environment को चेंज करने वाले भी होते हैं। And it is about understanding each other, और ये एक दूसरे को समझने वाले भी होते हैं। And moving beyond simple tolerance to embrace, और ये मूव ऑन भी करते हैं सिंपल टॉलरेंस, अगर हम किसी चीज़ को इग्नोर कर रहे हैं, टू एम्बेरेंसिंग मतलब दूसरों को एम्बेरेंस करने के लिए। And celebrating the rich dimensions of diversity, और हम जो है ईच इंडिविजुअल, हर इंडिविजुअल के साथ जो है कुछ ना कुछ सेलिब्रेट, एक रिच मतलब एक बड़े पैमाने पे हम जो है सेलिब्रेट भी करना चाहते हैं। तो यही diversity है। Diversity में डिफरेंट डिफरेंट टाइप के इंडिविजुअल जो हैं वो इंक्लूड हो जाते हैं। And diversity is the reality created by individual. जो diversity होती है वो एक रियलिटी होती है जो इंडिविजुअल की तरफ से क्रिएट की जाती है, ग्रुप्स क्रिएट ग्रुप्स की तरफ से क्रिएट की जाती है, from a broad spectrums of demographic and psychophysical philosophical differences. इसमें उनके डेमोग्राफिक एंड फिलोसफी मतलब उनकी जो फिलोस जो फिलोसफर्स होते हैं उनकी तरफ से जो डिफरेंस होते हैं वो भी इसमें इंक्लूड किए जाते हैं। Diversity उनकी तरफ से भी जो है वो क्रिएट की जाती है। अब मीनिंग क्या है diversity का? Diversity means more than just acknowledging and और टॉलरेटिंग डिफरेंसेस। जो diversity है उसका मीनिंग ये है कि एक से ज़्यादा, मोर देन, जिसे हम जस्टिफाई कर सकते हैं किस चीज़ को जो हमारी एक्नॉलेज में है, और टॉलरेटिंग जिस डिफरेंसेस को हम इग्नोर कर रहे हैं। और जो diversity है वो कॉन्शियस प्रैक्टिस होती है जिसमें इंक्लूड क्या क्या होता है, फर्स्ट है understanding and appreciating interdependent of humanity, culture and natural environment. इसमें हम समझते भी हैं और उसको अप्रिशिएट भी करते हैं जो एक दूसरे के ऊपर ह्यूमन जो है, इंसानियत या इंसान जो है वो एक दूसरे के ऊपर क्या है, डिपेंड है, इंटरडिपेंड है और कल्चर के ऊपर डिपेंड है, साथ में उनके नेचुरल जो environment, कुदरती environment है उसको भी साथ में हम लेके चलते हैं, प्राकृतिक environment जिसे हम बोलते हैं। सेकंड है practising mutual respect for quality. और एक हम म्यूचुअल रिस्पेक्ट मीन्स अगर दो पर्सनस हैं वो आपस में म्यूचुअल उनकी रिस्पेक्ट होनी ज़रूरी है। एंड एक्सपीरियंसेस, कुछ नया नया एक्सपीरियंस करना that are different from our own, जो हमसे अलग हो, जैसे हम हैं उससे कुछ डिफरेंट हो, उस चीज़ को एक्सपीरियंस करना। थर्ड है understanding that diversity include not only ways of being but also ways of knowing. जो अंडरस्टैंडिंग है वो, वो जो अंडरस्टैंडिंग है वो that diversity, वो diversity है जिसमें ये चीज़ इंक्लूड नहीं होती बाय the being, ये होना चाहिए, बट ये ज़रूर होता है, इसे पता होना चाहिए। ये नहीं है कि ये चीज़ होनी चाहिए, बल्कि दूसरे वे में ये पता होना चाहिए कि ये चीज़ कैसी है, जिसके बारे में हमें पॉजिटिव एंड नेगेटिव पता हो, अंडरस्टैंड हो। फोर्थ है recognise that personal, cultural, institutionalise discrimination create. और ये चीज़ें भी हमें रिकॉग्नाइज करनी चाहिए कि जो पर्सनल इंडिविजुअल की कल्चर से रिलेटेड कल्चरल और इंस्टीट्यूशनल जो इंस्टीट्यूशन में से रिलेटेड है डिस्क्रिमिनेशन, जो हम दूसरे पर्सन के साथ डिस्क्रिमिनेट करते हैं, भेदभाव करते हैं, वो क्रिएट होता है। सस्टेन प्रिविलेजेस, उनमें प्रॉब्लम्स होती हैं, फॉर सम कुछ कुछ प्रॉब्लम्स होती हैं, while creating and sustaining disadvantage for other, और जो दूसरों के लिए डिसएडवांटेज हो, हानिकारक हो। थर्ड है, लास्ट है building alliances across differences so that we can work together to and all eradicate all forms of discrimination. इसके साथ जो है वो अलायंसेस जो हैं वो भी बिल्ड किए जाते हैं, अलग-अलग डिफरेंस को क्रॉस करके उन्हें समझने के बाद अलग-अलग चीज़ें जो हैं वो भी देखी जाती हैं, उसके साथ जो है सभी मिलके जो है हम काम एक साथ करते हैं। और इसमें ऑल फॉर्म्स ऑफ सभी फॉर्म्स के डिस्क्रिमिनेशंस होती हैं, भेदभाव होते हैं, लेकिन फिर भी हम मिलके जो है एक साथ काम करते हैं। टाइप ऑफ डिवर्सिटीज़ कौन कौन सी टाइप की होती है? Cultural, racial, religion, age, sex and gender, sexual orientation, disability. First है कल्चरल diversity. कल्चरल diversity में क्या है? This this type of diversity, ये जो diversity है ये रिलेटेड होती है ईच पर्सन एथेंसिटी एंड ये हर पर्सन के साथ रिलेटेड होती है कि उसकी एथेंसिटी कैसी है, नेचर कैसा है। And it's usually the set of norms, इसमें नॉर्म्स होते हैं जो हमें मिलते हैं सोसाइटी से, वैल्यूज़ होती हैं जो हम अपनी फैमिली से लेते हैं, अब हम जो है अपनी फैमिली से गेन करके रेस करते हैं अपने अंदर जो है वैल्यूज़। वैल्यूज़ मीन्स जिसमें हम पॉजिटिव एंड नेगेटिव में डिफरेंस जो है वो जान पाते हैं। आगे है race diversity. Race has to do with the person's group. जो रेस है वो हम पर्सन के ग्रुप के साथ ही कर पाते हैं, बेस्ड ऑन वो फिजिकल ट्रेट्स के ऊपर भी हो सकती है। एंड डोमिनेट साइंटिफिक व्यू, और इसमें साइंटिफिक व्यू भी हम देख सकते हैं। Race is a social contract, ये सोशल कॉन्ट्रास्ट, ये जो है वो सोशली जो है वो कंस्ट्रक्ट की जाती है एंड नॉट बायो, मतलब इसमें बायोलॉजिकली किसी चीज़ को डिफाइन नहीं किया, ये सिर्फ इसमें सोशल को ही लिया जाता है, सोसाइटी को ही लिया जाता है। आगे है रिलीजियस। रिलीजियस में क्या है, जिसमें डिफरेंट डिफरेंट मल्टीपल जो है वो रिलीजन्स आ जाते हैं, जैसे सिखिज़म, हिंदुज़म, मुस्लिम, ये सारे डिफरेंट डिफरेंट रिलीजन आ जाते हैं। एंड स्पिरिचुअल, उनके जो अलग अलग जो है वो स्पिरिचुअल्स भी आ जाते हैं, जो उनकी स्पिरिट्स होती हैं वो भी आ जाती हैं। Beliefs in a workplace, workplace में स्पिरिचुअल्स हो जाते हैं, जैसे कि उनके जो अलग अलग वो, वो रीति रिवाज हैं। एज डिफरेंस, जो एज diversity है, age diversity means working with people of different ages, हम डिफरेंट एज के पीपल के साथ काम करते हैं। एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट, इसमें ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है जनरेशन्स भी आ जाती हैं। फॉर एग्जांपल जैसे millennials, generals and Gen Xers are co-exist in the same workplace, जैसे कि ज़्यादा नॉलेज वाले हमसे जो लो नॉलेज के हैं वो भी, और जो ज़्यादा अमीर हैं गरीब हैं, ऐसे भी कई सारे जो पर्सनस हैं diversity के, ये हमारे साथ जो है काम करते हैं। ऐसे ये देखो कुछ टाइप की पिक्चर्स मैंने पेस्ट की हुई हैं, जैसे कि उन्होंने यहाँ पे एक फर्स्ट वाली पिक्चर में disability, religion, social economic status, gender, age, race and culture ये है। और दूसरी साइड क्या है, पीपल मिडल में रहते हैं, वो कौन कौन सी चीज़ों से रिलेटेड है, culture, nation, diversity, tradition, belief and authenticity.
आगे है Different types of diversity, जो पीछे पढ़ी है उसके आगे। नेक्स्ट है जेंडर जो है, सेक्सुअल ओरिएंटेशन है, उसमें क्या है, जो जेंडर है वो यूज़ किया जाता है traditional sense of male and female. Gender में हम दो ही लेते हैं, ये मेल है या फीमेल एम्प्लॉय है। फॉर एग्जांपल, इस एग्जांपल लेते हैं, you may sometime here, हम कई बार सुनते हैं जो term gender balance, gender balance means by use by company, company use करती है जिसमें वो ये अचीव करती है फिफ्टी फिफ्टी का बैलेंस होना चाहिए एम्प्लॉयज़ के बीच में। मीन्स इसका आइडेंटिफाई क्या है, जो मेल की आइडेंटिफाई है एंड जो फीमेल की है वो फिफ्टी फिफ्टी होनी चाहिए। बट एज जेंडर, अगर हम जेंडर की फॉर्म में देखें, ये इंक्रीज होके रीडिफाइन किया गया है टर्म को, जो जेंडर diversity है इसमें ज़्यादा एप्रिसिएशन जो है वो दी गई है, अप्रोप्रिएट लिया गया है और इसमें मल्टीपल वेरिएंसेस जो हैं वो जेंडर के आए हुए हैं जिसके साथ वो ले रहे हैं, क्योंकि साथ में इसके अदर जो ऑप्शन है वो भी ऑप्ट कर ली गई है, इसलिए। आगे है डिसेबिलिटी। डिसेबिलिटी मीन्स अगर कोई पर्सन जो है डिसेबल है किसी भी कारण से, कोई भी रीज़न है उसका, there are various types of disabilities, बहुत सारे टाइप की डिसेबिलिटीज़ हैं, कंडीशंस होती हैं जो कि इंक्लूड की जाती हैं, उसके अकॉर्डिंग diversity के से रिलेटेड workplace के ऊपर काम दिया जाता है, जैसे कि ranging from mental to physical, चाहे वो मेंटली हो चाहे वो फिजिकल हो, वो भी देखी जाती है। Companies often make reasonable accommodation to help people with disability. कई कंपनीज जो हैं आज के समय में वो रीजनेबल एक एकोमोडेशन, कोई उनकी पोजीशनेबल जो है कोई जॉब प्रोवाइड कर देती है पीपल्स को उनकी डिसेबिलिटीज़ के according, and integrate into work place, मतलब वो उनके जो वर्क प्लेसेस होते हैं उसके अकॉर्डिंग जो है उन्हें काम प्रोवाइड कर देती है। सच एज इंस्टॉलिंग रैंप, जैसे कि रैंप दे देती है अगर वो लेग से जो है डिसेबल है वो चल नहीं पाते हैं तो एक रैंप जो है अपने ऑफिस workplace में वो बना देते हैं, कंस्ट्रक्ट कर देते हैं कि वो व्हील चेयर के साथ जो है इधर से उधर जो है वो जा सकें। प्रोवाइडिंग मेंटल हेल्थ सपोर्ट, उन्हें हेल्थ सपोर्ट से रिलेटेड भी प्रोवाइड किया जाता है। Some companies also adjust their hiring process, और कुछ जो है इसके लिए हायरिंग प्रोसेस, प्रोसेस के साथ लेके आते हैं कि हायर कर लेते हैं कुछ ऐसे पर्सनस को टू मेक श्योर, उन्हें इंश्योर करने के लिए। एडिशनल टाइप की क्या क्या है, सोशल इकोनॉमिक बैकग्राउंड के साथ रिलेटेड हम देख लेते हैं कि उनकी सोसाइटी और उनकी इकोनॉमिक कंडीशन क्या है, बैकग्राउंड कैसे है, एजुकेशन कौन सी है, क्वालिफिकेशन क्या है, उनके लाइफ एक्सपीरियंस कौन कौन से हैं, उन्होंने क्या क्या काम किया हुआ है, उनकी पर्सनैलिटी कैसी है और उनका जो जनरल वर्ल्ड व्यू है, मतलब वर्ल्ड दुनिया के बारे में उनके क्या ओपिनियन है, क्या व्यू है, उस चीज़ को भी देख लेते हैं।
key areas इसके कौन कौन से हैं? फर्स्ट है culture, race and ethnicity, second है disability, third is religions and spiritual beliefs, fourth one is gender including transgender, जो चेंज करवाते हैं जेंडर को वो भी इंक्लूड है, इंटरसेक्स, आगे है generalise, generalised, last one is जिसमें वो अलग अलग तरह के जो है वो पर्सन की पर्सनैलिटी से विलेज आइडेंटिटी को शो करता है। इम्पोर्टेंस क्या क्या है diversity के workplace के ऊपर? जो diversity है वो एक वर्टिकल पार्ट है workplace कल्चर का। Not only are they they important for the wellbeing of companies employee, ये सिर्फ यही इम्पॉर्टेंट नहीं है कि कंपनीज के एम्प्लॉय के लिए हो, बल्कि ये बिजनेस से रिलेटेड भी हो सकती है, बेनिफिट हो सकते हैं। जैसे कन्फ्लिक्ट रिडक्शन, इसमें कन्फ्लिक्ट जो उन्हें प्रॉब्लम आती है, लड़ाई झगड़े होते हैं वो भी कम होते हैं। इंक्रीज्ड कॉन्फिडेंस, जो पर्सनस हैं उनमें कॉन्फिडेंस जो है वो इंक्रीज़ होता है। बूस्टिंग एम्प्लॉय अरेंजमेंट, उनके जो अगेंस्ट एम्प्लॉयज़ की जो बूस्टिंग की जाती है। Increase range of ideas, ideas जो हैं वो बढ़ने शुरू हो जाते हैं। आगे है बूस्ट कंपनी रेपुटेशन, और जो रेपुटेशन है वो भी बढ़नी शुरू हो जाती है, बूस्ट हो जाती है। सिंप्लीफाई रिक्रूटमेंट प्रोसेस, और अलग-अलग जो है रिक्रूटमेंट प्रोसेसेस को भी लिया जाता है। रिक्रूटमेंट मीन्स नई नए पर्सन्स को ज्वाइन करना, अप्लाई करना, अपॉइंट करना। रिड्यूस्ड एम्प्लॉय टर्नओवर, और इसके साथ जो है टर्नओवर वो भी चेंज होनी शुरू हो जाती है। रिड्यूस मतलब जो एम्प्लॉयज़ हैं वो अपनी जॉब को कम से कम छोड़ के जाना शुरू कर देते हैं। आगे है स्ट्रेटजीज़, कौन कौन सी स्ट्रेटजीज़ हैं diversity को मैनेज करने के लिए workplace के ऊपर। फर्स्ट जो है get leadership on board, board में से एक लीडरशिप को लिया जाता है, लीडर को लिया जाता है जो कि लीडरशिप की भूमिका को अदा करता है। Remember the many dimensions of diversity, जो ज़्यादा से ज़्यादा डिमेंशंस हो उन्हें लिया जाता है, ध्यान में रखा जाता है diversity से रिलेटेड। थर्ड है रिक्रूट मैक्सिमम diversity, अलग-अलग जो सोसाइटी से जो लोग हैं उन्हें लिया जाता है, रिक्रूट किया जाता है, अपॉइंट किया जाता है। इन्फोर्स workplace पॉलिसीज़, जो है अलग-अलग जो है ग्रुप से रिलेटेड जो है जो डिवर्स ग्रुप को जिसमें अलग-अलग रिलीजन के सोसाइटी के लोग हों उसमें जो है workplace में जो है पर्सन्स को लिया जाता है, पॉलिसीज़ बनाई जाती हैं। आगे है कंडक्ट diversity ट्रेनिंग, और इसके साथ जो है अलग-अलग जो है diversity से रिलेटेड उनकी नॉलेज के अकॉर्डिंग ट्रेनिंग भी जो है उनको प्रोवाइड की जाती है। आगे है uncover and overcome unconscious bias, मतलब ओवरकम जो भी उनकी हो जो भी उनकी प्रॉब्लम्स हैं उनको ओवरकम, उनको ख़त्म करने के लिए अलग अलग जो है उनको बेसिस दिए जाते हैं। रिमेंबर रिटेंशन, उनकी जो रिटेन है वो रिटेंशन जो है उन्हें भी ध्यान में रखा जाता है। Create a diverse organisational and corporate culture, और जो है ऑर्गेनाइजेशनल एंड कॉर्पोरेट दोनों को ही क्रिएट करते हैं, डिवर्स करते हैं। कीप द वर्क, इसमें जो है काम को, काम के environment को पॉजिटिव रखने के लिए भी देखा जाता है कि जो भी उनका काम है, environment है, उन्हें पॉजिटिव रखा जाए। And last one is include diversity in your performance report. और diversity में ये भी इंक्लूड किया जाता है कि आपकी परफॉर्मेंस से जो है उसकी रिपोर्ट कैसी होएगी। कंक्लूजन क्या है? Diversity is about learning from others. जो diversity है उसका मीनिंग यही है कि हम दूसरों से क्या सीखते हैं। Who are not the same, जो हमसे, जो हम जैसे नहीं हैं। अबाउट डिग्निटी, उनकी डिग्निटी हमारे जैसी नहीं है। एंड रिस्पेक्ट फॉर ऑल, और उनको जो रिस्पेक्ट देते हैं वो। And about creating work places environment, और जो workplace के environment को क्रिएट करते हैं, प्रैक्टिसाइज करते हैं ताकि उन्हें इनकरेज किया जा सके लर्निंग फ्रॉम अदर, ताकि उन्हें ये इनकरेज किया जा सके कि वो प्रैक्टिसाइज कर रहे दूसरों से कुछ ना कुछ सीखने की, और कैप्चर करें और उन्हें ध्यान में रखें कि उनसे जो पर्सपेक्टिव डिवर्स, मतलब जो अलग-अलग सोसाइटी है उनमें से उन्हें कौन-कौन सी चीज़ें जो है वो गेन करने की हो, मतलब गेन कर पाते हैं। Diversity offer both opportunity and challenge. जो diversity है वो दोनों ही अपॉर्चुनिटी भी होती है और उसमें चैलेंजेस भी होते हैं। Managing diversity is partially ensuring that no group is being dis disadvantage. जो मैनेज करना diversity को, चाहे वो पार्शली हो, वो ये इंश्योर कर देता है कि कोई भी जो ग्रुप है उसका बीइंग डिसएडवांटेज, उसका कोई भी डिसएडवांटेज नहीं होता है diversity का। Companies who do have an aquatic program in place are more successful. जो कंपनीज के पास जो है एक्विडिक, इसके लिए प्रॉपर जो है वो प्रोग्राम हो, तो वो क्या है, मोर सक्सेसफुल कंपनीज हैं। अगर आपको मेरी video अच्छी लगी है तो इसके लाइक, कमेंट एंड शेयर ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स के साथ, रिलेटिव्स के साथ भी शेयर करें। Thank you.